हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे blouse की बैक डिज़ाइन चौंतीस साइज़ पे। तो अस्तर और मेन फैब्रिक मैंने कटिंग कर लिया है। लेंथ का निशान लगाएंगे। लेंथ है चौदह पॉइंट पाँच इंच, शोल्डर लेना है पाँच इंच, आर्म होल लेंगे पाँच पॉइंट पाँच इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, चेस्ट है चौंतीस इंच, फोर्थ पार्ट लेंगे आठ पॉइंट पाँच इंच, वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, वेस्ट है अट्ठाईस इंच, फोर्थ पार्ट लेंगे सात इंच, वन इंच टक्स के लिए डेढ़ से दो इंच मार्जिन के लिए। नेक विड्थ का निशान लगाएंगे। नेक विड्थ लेना है दो पॉइंट पाँच इंच, नेक लेंथ लेंगे तेरह इंच, तेरह इंच, नीचे से विड्थ थ्री इंच रखना है और इस तरह निशान को मिला देंगे और इस तरह से कुछ डिज़ाइन का शेप हम यहाँ पर लगाएंगे। बैक पार्ट में अगर आप डोरी लगा रहे हैं तो आप नेक का विड्थ ढाई से तीन इंच रख सकते हैं और अगर डोरी नहीं लगा रहे हैं तो आप दो इंच या फिर सवा दो इंच ही रखिएगा। और एज it is इस पर अब हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग मैंने कर लिया है। अब मेन फैब्रिक का राइट साइड सीधी तरफ ऊपर की ओर करते हुए रखेंगे और ऊपर से अच्छे से अस्तर वाले पार्ट को अच्छे से मिलाते हुए रख लेंगे और चारों तरफ अच्छे से पिनअप कर लेंगे। मैंने पिनअप कर लिया है। अब देखिए इस तरह से हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए पूरे नेक डिज़ाइन पे सिलाई कर लेंगे। धीरे धीरे करते हुए कॉर्नर्स को अच्छे से निकालते हुए हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई कर लेंगे। तो देखिए सिलाई मैंने लगा दिया है। अब देखिए सेंटर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करके निकाल देंगे इस तरह से। और अब देखिए कॉर्नर्स पे अच्छे छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे इस तरह से। ध्यान रहे सिलाई ना कटे और पूरे नेक राउंड में हम इस तरह से छोटे छोटे कट्स लगा देंगे ताकि जो अस्तर वाला पार्ट है फिनिशिंग के साथ दूसरे तरफ पलट जाए। तो यहाँ पर देखिए कट्स मैंने लगा लिया है। अब अस्तर वाले पार्ट को दूसरे तरफ पलटते हुए ऊपर से हम टॉप स्टिच लगाएंगे। तो पहले हम हाथ से अच्छे से नेक का फिनिशिंग दे कर देंगे इस तरह से और ऊपर से अब हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। चाहे तो आप फिनिशिंग के लिए इस पर प्रेस लगा सकते हैं, नेक राउंड अच्छे से फिनिशिंग के साथ बैठ जाएगा। उसके बाद ही आप सिलाई करें या फिर आप इस तरह से हाथ से फिनिशिंग देते हुए भी सिलाई कर सकते हैं। तो हाथ से फिनिशिंग देते हुए देखिए इस तरह से पूरे नेक डिज़ाइन में हम सिलाई कर लेंगे ऊपर से।
तो देखिए मैंने सिलाई लगा लिया है। अब अच्छे से देखिए नेक का सिलाई हो चुकी है। अब हम अस्तर वाला पार्ट और मेन फैब्रिक को इस तरह से चारों तरफ सिलाई करके दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। अच्छे से हाथ से फिनिशिंग देते हुए हम चारों तरफ सिलाई करके दोनों कपड़े को जॉइंट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगा लिया है। अब साइड से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बाहर की तरफ निकला है चारों तरफ हमें कट कर लेना है इसी तरह से। तो मैंने यहाँ पर चारों तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया है। अब देखिए सेंटर से फोल्ड करते हुए हम टक्स का सिलाई करेंगे। तो चार पॉइंट पाँच इंच रखते हुए हम टक्स का सिलाई करेंगे। इसी तरह हम दूसरे तरफ भी चार पॉइंट पाँच इंच लेते हुए सिलाई कर लेंगे। तो टक्स का सिलाई लग चुकी है। अब हम कमर पट्टी लगाएंगे। डेढ़ इंच चौड़ी मैंने कमर पट्टी ली है। साइड से एक हाफ इंच फोल्ड करते हुए पहले सिलाई कर लेंगे और ऊपर से इस तरह से रखते हुए हम कमर पट्टी को जॉइंट करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और एक सिलाई देखिए कमर पट्टी को इस तरह पलटते हुए कमर पट्टी को ऊपर करनी है। और अब देखिए कमर पट्टी को नीचे के साइड फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई कर लेंगे या फिर तुरपाई कर लेंगे। तो मैंने सिलाई कर लिया है। तो अब देखिए डिज़ाइन के लिए हम एक पट्टी लेंगे। दो इंच चौड़ी पट्टी लेना है, विड्थ में टू इंच, और इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई करेंगे। दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे, ऊपर से हम सिलाई कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए इस तरह से हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा लिया है और एक सिलाई देखिए दूसरे कॉर्नर से कर लेनी है इस तरह से। अब हम इस पट्टी को अलग से साइड में रख देंगे। अब डिज़ाइन के लिए अब हम एक पट्टी लेंगे स्क्वायर पीस, इस तरह से फोर बाई फोर इंच दोनों तरफ से लेना है और इसे देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए दो दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड करेंगे डबल फोल्ड, और इस तरह से राउंड शेप दे देंगे और इस पर कटिंग कर लेंगे राउंड शेप देते हुए। तो ये देखिए ये सर्कल में एक कट हमने कर दिया है। अब इसी तरह हम सारे पट्टी को सर्कल में कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सर्कल में सारे पट्टियों को कट कर लिया है। और अब हम एक एक पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए लेंगे और नीचे के साइड हम कॉर्नर्स पे सिलाई करते हुए फ्लावर बनाएंगे इस तरह से। इसी तरह हम दूसरे पट्टी को लेंगे, डबल फोल्ड करेंगे और नीचे के साइड कॉर्नर्स पे हम इस तरह से सिलाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से कुछ हम मैंने सिलाई किया है। इसी तरह सारे पट्टी को हमें सारे पीसेस को हमें सिलाई करके इसे फ्लावर बनाना है। तो यहाँ पर देखिए सारे पट्टी को मैंने फ्लावर बना लिया है। तो यहाँ पर देखिए एक राउंड मैंने ज़्यादा सिलाई कर दिया है तो इसको मैं निकाल दूंगी। यानी फ्लावर्स के लिए सिर्फ हमें फाइव इंच ही फ्लावर्स लेना है। इस तरह से सर्कल को फाइव इंच ही लेना है और अच्छे से इस पर गांठ लगा देंगे। अब देखिए मैं इस पर मोती अटैच कर रही हूँ, बड़े वाली मोती मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी सौ बटन लगा सकते हैं, सौ बटन लगाने से इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और अब हम बैक पार्ट को इस तरह से अच्छे से रख लेंगे और जो हमने पट्टी सिलाई किया है इसे हम इस तरह से कॉर्नर्स पे कॉर्नर अच्छे से मिलाते हुए पहले चेक करेंगे और इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब देखिए इक्वल में हम इसे करते हुए कट कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन हम बनाएंगे यहाँ पर। तो पहले देखिए एक पट्टी को इस तरह से रखेंगे नीचे के साइड और ऊपर से हम सिलाई करके पट्टी को जॉइंट कर लेंगे। और अब देखिए दूसरे कॉर्नर पे भी हम इस पट्टी को जॉइंट करेंगे कुछ इस तरह से। और अब देखिए अब जो हमारा दूसरा पट्टी है दूसरे पट्टी को भी हम हम यहाँ पर जॉइंट कर लेंगे। तो इस तरह से नीचे के साइड पट्टी को रखते हुए हम इस पर सिलाई लगाकर पट्टी को जॉइंट कर लेंगे। तो एक साइड देखिए मैंने जॉइंट कर लिया है, अब दूसरे साइड भी जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए चारों तरफ मैंने पट्टी को जॉइंट कर लिया है। अब हम इस पे फ्लावर्स को जॉइंट करेंगे। तो सेंटर पे फ्लावर्स को अच्छे से रखते हुए पहले मिला लेना है। सुई और धागे से अच्छे से फ्लावर्स को हम अच्छे से सेंटर पर रखते हुए जॉइंट कर लेंगे। चार से पाँच गांठ लगाते हुए हम अच्छे से सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्लावर्स को मैंने जॉइंट कर लिया है और ये blouse का बैक डिज़ाइन बन के अब रेडी है। और चाहे तो आप नेक डिज़ाइन में लेस भी लगा सकते हैं कॉन्ट्रास्ट कलर में, इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स आज का ये blouse का डिज़ाइन बन के रेडी है। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। blouse का डिज़ाइन अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। Thank you.